अगर आप भी सर्च कर रहे हैं कि Samsung Galaxy S20 FE 5G में आप developer option को कैसे on कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको Samsung Galaxy S20 FE 5G के अंदर developer option को on करके दिखाऊंगा इस वीडियो का पूरा जरू से देखिएगा Hello दोस्तों मेरा नाव अंकी तो आप देख रहे हैं Technical NK YouTube चैनल तो without wasting any time करतें इस वीडियो को start उससे पहले आप इस वीडियो को like कर दीजिए अगर आप पहली बात देख रहे हैं हमारे वीडियो को तो आप चैनल को जूरू से subscribe कर लीजिए इससे ऐसी जो भी amazing वीडियो दाएंगे उनको notification सबसे पहले आपको मिलेगा तो guys developer option को on करने के लिए सबसे पहले हमें setting icon पर click करना है click करने के बाद जैसे आप इसे नीचे scroll करेंगे अभी आप देख सकते हैं यहाप developer option आपको नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी हमने इसे भी on नहीं किया है on करने के लिए आप जैसे नीचे scroll करते हैं आपके एक option मिलता है about phone का simply आप इस पर click कर दिजिए click करने के बाद आपको यहापई अपने phone की सारी details वो आपको यहापे show हो जाएगी उसके बाद आप जैसे नीचे scroll करते हैं यहाप मिलता है softer information software information के अंदर आप देख सकते हैं यहां पर जो भी आपका Android वर्जन इस्टॉल्ड है वो आप देख सकते हैं इसे Android 13 इसमें इस्टॉल्ड है और बनी UI का जो भी वर्जन इस्टॉल्ड है वो भी आपको यहां से दिख जाएगा इसके नीचे आप देखेंगे यहां पर आपको ए देख सकते हैं कि आपको यहां से इनेवल हो चुका है और इसके नतर बहुत सारी एडवांस सेटिंग्स आपको मिलती है इस फोन की इन्हें आप यूज करके अपने फोन को और आप अमेजिंग तरीके से यूज कर सकते हैं आपके लिए वीडियो काफी जादा हेलफुल रह और आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने डेवलपर ऑप्सन जो ऑन किया है उससे आपने किस ऑप्सन को यूज करने के लिए किया है तो वाइस मैं मिलता हूँ आप से किसी अगले वीडियों अगले किसी टॉपिक के साथ तब तक आप खुश रहे हैं अपने आसपास के लोगों को कुश रखिए जय इन्द जय वरत